कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे हूंगे आप सबी का एक बार फिर से एक नई वीडियो के साथ इस चैनल पर स्वागत है आज मैं आपको लेकर चलने वाला हूँ पांडाउ नगर की चाप की सौप पर जिसका नाम स्रीबालाजी फूड है जो पांडाउ नगर में डी पार्क के बिलकुल सामने है इसके लिए आपको निरेस्ट मेट्रो स्टेशन अच्छर दाम पर उतरना होगा ये सौप प्योर वेजिटेरियन सौप है इसकी टाइमिंग दोपैर तीन बजे से रातरी ग्यारा बजे तक है इनके यहां पर रूल्स और ग्रेवी तवा का भी आप लूट उठा सकते हैं मैंने अभी अभी मलाई चाप ओर्डर की है जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें इसे तंदूर पर अच्छे से सेका गया है और अच्छे से इसे मसाले में मैरिनेट किया गया है मेरे हिसाब से टेस्ट के अकॉर्डिंग ये परफेक्ट है एक बार आप सब यहाँ पर आकर अपनी पसंदीदा चाप का आनन्द उठा सकते हैं स्री बाला जी फूट सौप की सर्विस बहुत ही अच्छी है और चलो मैं वहाँ के एक स्टाफ मेंबर गुलेड सींग गुला से इस सौप की बारे में कुछ जानकारी कुछ की आप यहाँ पर किस तरीकी से सर्विस प्रोवाइड कराते हो किस तरीकी के चाप ग्रेवी और रोल्स बगडरा प्रोवाइड कराते हैं मैंने से कुछ जानकारी लेता है मैं यहां पर बहुत पहले भी खाय में आता हूं और अभी भी आता हूं बट आज मैंने भाई जी के साथ मना सचा मरे के गीडियो बना हूं तो भाई जी आत भी नता हूं आप और कॉनपर से चाप को भाई चाप है मैं आपको यहां पर डिनर की प्रोपर विवस्ता में जाएं आप चाप के अनावा आपको और भी चीज़ें पनीर पनीर टिक्टा और तंदूरी रोटी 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 नाल आपको सब कुछ आपको बुलाना चाहते हैं तो आप ऐसा क्या चीज़ बूलना चाहते हैं जिसके पॉलिक आपके पास आए और खाए क्या ही कि स्पेसिल भी अगरी तो आपको प्वालिटी अची है आपको अची ने जो हो या मनलब कुछ भी कहीं चीज़ें में आपको लगते हैं कि इस बड़े से मेरे पास हो तो तेस्ट भी देना पड़ता है तो पर इसे पॉन्टेटी भी देना पड़ती है और सबसे अची चीज़ है कि यहां पर आपको बैठने की बहुत ही अच्छा रेनिमेंट है और और इसके साथ भी यहां पर सबसे प्रात्मिक चीज़ किया है कि बिल्कुल नीट एंड ग्लीन स्पीस अला आपको कहीं भी कुछ भी गंड़गी नहीं मिलेगी और अनागर ज कुछ पढ़ाया गहीं कुछ गंड़गी है और यहां पर बिल्कुल कोई सफू किसा नहीं है आप बैठके इत्मी नाम से आप चाफ का मज़ा ले सकते हैं और यह चाफ का नाम सौप का नाम है बालाजी स्री बालाजी फूली यह आपका पांड़ा नगर में अच्छर नाम क के पास है कि दिपार के पास है कि दिपार के पास जैसा कि मैंने दूसरे ओडर में अचारी चाप ओडर की है और अचारी चाप को खाने के बाद हलका हलका अचार का भी स्वाधार आ रहा है जो की बहुत ही डेलिसियस है और मैं आप सभी से एक बार सजेश्ट करूंगा कि आप लोग एक बार यहां पर जरूर आए और चाप का लुथ जरूर उठाएं क्षाप पिलिश याओन स्वाश्यों अचर व्याद पर अचार का बार यहुद टून् devाब्स झाल झाल